जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस प्यारे से YouTube channel digital academy classes पर। दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे वार्षिक परीक्षा 2022 कक्षा 10वीं विषय हिंदी विषय के बारे में। तो प्यारे बच्चों, आप लोगों ने डिमांड किया कि सर हमें फरवरी में होने वाले पेपर को आप प्रोवाइड करा दीजिए। तो बच्चों मैं बता दूं, आप सभी के डिमांड पर मैं आ चुका हूं पेपर लेकर। तो जो बच्चे समझ रहे हैं रियल पेपर, तो बच्चों भी रियल पेपर आपको नहीं मिल पाएंगे, उनके लिए समय रहेगा। तो रियल पेपर जैसे ही आएंगे मैं आप सभी को अपलोड कर दूंगा इसी यूट्यूब चैनल पर। तो आप लोग भरोसे के साथ आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, हम आप सभी को रियल पेपर देंगे। बट यह रियल पेपर नहीं है, इसको आप लोग समझ के चलिए। मॉडल पेपर, इससे 80 में 80 क्वेश्चन नहीं आएंगे तब मेरे को बताना, इसी में से पूरा क्वेश्चन आएगा, यदि नहीं आएगा तब बताइएगा मुझको, तब आप लोग कमेंट कीजिएगा सर आपने बताया पेपर नहीं आया, बस ठीक है। वार्षिक परीक्षा 2022। तो चलिए हम लोग पेपर को बात करेंगे पूरा हल के साथ। तो पूर्णांक रहेगा 80 का, समय रहेगा 3 घंटे के, सभी आप सब जानते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 1 है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो सबसे पहले आपको विकल्प वाले प्रश्न दिए जाएंगे, तो आप लोग देखिए सही विकल्प चुनकर लिखना है। भक्ति काल की समय सीमा है, तो भक्ति काल की जो समय सीमा है बच्चों 1375 से लेकर 1700 ईस्वी तक मानी जाती है। क्या? 1375 से लेकर 1700 तक मानी जाती है, ठीक है। तो आप लोग इसे रट लीजिएगा। आगे देखिए क्या है, रामचरितमानस की भाषा है। तो रामचरितमानस की भाषा हमारी क्या है? अवधी भाषा है। तो रामचरितमानस की क्या भाषा हमारी? अवधी भाषा है बच्चों, ठीक है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? तो रौद्र रस का स्थायी भाव हमारा क्या होता है? क्रोध होता है। तो आप लोग याद रखिएगा, जो रौद्र रस का स्थायी भाव हमारा होता है क्रोध होता है। नेताजी की मूर्ति पर लगवाई गई थी, बताइए नेताजी की मूर्ति पर क्या लगवाई गई थी? नगर पालिका द्वारा लगवाई गई थी। जो नेताजी की मूर्ति थी नगर पालिका द्वारा लगवाई गई थी बच्चों। चिकित्सालय का समाज विग्रह होगा, चिकित्सालय का जो समाज विग्रह हो जाएगा बच्चों, चिकित्सा के लिए आलय। क्या? चिकित्सा के लिए आलय। सांप के निकलने पर डर कर भागे भोलानाथ आकर छिपे। बताओ आकर कहाँ छिपे थे बच्चों? मैया के आंचल में। क्या? मैया के आंचल में आकर छिप गए थे बच्चों। चलो हम लोग बढ़ते हैं अगले पेज की ओर, चलो आ जाओ। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, रिक्त स्थान की पूर्ति करने वाले प्रश्न है, तो खाली स्थान दिए रहेंगे, उसके लिए आपको दो विकल्प दिया जाएगा, दोनों में से कोई एक सही होगा उसको रिक्त स्थान में फुल करना रहेगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहला प्रश्न आपसे कह रहा है, विदा के समय माँ को अपनी बेटी पूंजी प्रतीत होती, बताओ अंतिम की सचिंत। तो बताओ अंतिम पूंजी प्रतीत होती है ना बच्चों, तो अंतिम आप लोग भर दीजिएगा, मैंने अंडरलाइन कर दिया जिसको भरा मैंने, ठीक है।
काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म अलंकार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अलंकार कहलाते हैं। देखिए दो ऑप्शन दिया गया तो छंद और अलंकार में हमने अलंकार पर टिक कर दिया, ठीक है। रमणीयता, रमणीयार्थ प्रतिपादका शब्दा काव्यम की परिभाषा बताओ किसकी है? आचार्य विश्वनाथ जी की है। किसकी? आचार्य विश्वनाथ जी की है। देखो आत्मकथा में लेखक स्वयं के जीवन का वर्णन करता है, क्या स्वयं या फिर अन्य में? तो आत्मकथा में बच्चों क्या स्वयं के जीवन का वर्णन होता है। यथाशक्ति में समास है, कौन समास है? अव्ययी भाव समास है, तो हमने भर दिया, ठीक है। कभी कभी हमसे कुश्ती भी लड़ते, कौन? बापूजी बच्चों, क्या बाबूजी कह लीजिए, क्या बाबूजी। हिरोशिमा में है, किसमें है? जापान में बच्चों, किसमें है? जापान में है। हिरोशिमा कहाँ है बच्चों? जापान में है, ठीक है। अब देखिए सही विकल्प का चयन करना है बच्चों, तो हमने सही विकल्प का चयन पहले से कर दिया है। छाया मत छूना किसने लिखा है? गिरजा कुमार माथुर जी ने लिखा है। पृथ्वीराज रासो महाकाव्य है। एक कहानी यह भी मंडू मंडारी की है बच्चों, इसे आप लोग रट लीजिएगा। ईश्वर करे तुम पास हो जाओ, ये इच्छावाचक वाक्य है। 9 2 11 होना यानी बिना मेहनत के लाभ प्राप्त करना यानी भाग जाना। माता का आंचल शिव पूजन सहाय जी की रचना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। तो हम आ जाते हैं अगले पेज में। चलिए अगला पेज हमारा क्या है? एक वाक्य में उत्तर देना है बच्चों, आपको करना क्या है? एक वाक्य में उत्तर देना है। विश्व के सकल जन कैसे हो रहे हैं? विश्व के सकल जन जो है बच्चों गर्मी से व्याकुल हो रहे हैं, फिर परेशान हो रहे हैं। तृप्त धारा का सांकेतिक अर्थ क्या है? दुखों से पीड़ित धरती, मतलब दुखों से पीड़ित हमारी धरती माता बच्चों, आप लोग भर दीजिएगा राइट आंसर, ठीक है। तो देखो अगला प्रश्न तीसरा है, वर्ण मात्रा यति आदि से नियोजित शब्द रचना को क्या कहते हैं? आदि से नियोजित रचना को क्या कहते हैं? छंद कहा जाता है बच्चों। क्या कहा जाता है? छंद कहा जाता है। चौथा नंबर देखो क्या है, चौपाई छंद में कुल कितनी मात्राएं होती है? चौपाई छंद में बच्चों कुल 16-16 मात्राएं होती है और 4 चरण होते हैं, ठीक है। नेताजी की मूर्ति कितनी ऊंची थी बच्चों? नेताजी की मूर्ति हमारी कितनी? 2 फीट थी बच्चों, क्या? 2 फीट। आगे देखिए क्या है, उपासना करने वाला क्या कहलाता है? उपासक कहलाता है। जो उपासना करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उपासक बोलते हैं बच्चों, ठीक है। हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो हिंदी का प्रथम आंचलिक उपन्यास हमारा क्या? मैला आंचल माना जाता है बच्चों। आप लोग कमेंट करिए, दिल खोल कर लाइक कीजिएगा, ठीक है। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, सत्य और असत्य लिखना है बच्चों। राजा का धर्म है कि प्रजा को क्या ना सताए, ये बात हमारी क्या है बच्चों? सत्य है। राजा का धर्म क्या होता है कि प्रजा को ना सताए, ये बात हमारी क्या है? सत्य है। खंड काव्य मुक्तंग काव्य का एक भेद है, तो क्या ये बात सत्य? ये गलत बात है बच्चों। कहानी उपन्यास की अपेक्षा छोटी होती है, तो ये बात हमारी सत्य है बच्चों, ठीक है।
आगे देखो क्या, प्राचीन भारत में स्त्रियां अत्यंत विदुषी थी, तो क्या बात सत्य है? हाँ ये बात सत्य है भैया, क्या ये बात सत्य है, आप लोग टिक कर दीजिए। सिद्धार्थ स्वास्थ्य है विधिवाचक वाक्य है, क्या ये बात सत्य है? हाँ भाई ये बात भी हमारी क्या सत्य है। तारकेश्वर नाथ ही भोलानाथ थे, क्या ये बात सही है? हाँ सर जी ये बात तो सही है। चलो आ जाओ अगले प्रश्न की ओर। तो देखो अगला प्रश्न हमारा क्या है, छायावाद की दो विशेषताएं लिखना है। तो छायावाद की दो विशेषताएं हमने लिख दिया बच्चों, या फिर आप कर दीजिए भक्तिकालीन की दो विशेषताएं। तो हमने क्या लिखा है, भक्तिकालीन की दो विशेषताएं लिखा है, क्या, भक्ति भाव की प्रधानता और राज्य आश्रयों के त्याग और श्रृंगार व शांत रस की प्रधानता। चलो सातवां नंबर देखो क्या है, गोस्वामी तुलसीदास की दो रचनाओं के नाम एवं काव्यगत विशेषताएं लिखना है बच्चों। तो गोस्वामी तुलसीदास की दो रचनाएं क्या हो जाएगी, रामचरितमानस हो जाएगी, विनय पत्रिका हो जाएगी बच्चों, आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। काव्यगत विशेषताएं, ठीक है। चलो काव्यगत विशेषताएं देखते हैं। तुलसीदास जी ब्रज अवधि दोनों भाषाओं में क्या काव्य की रचना करते थे, ब्रज और अवधि में, ठीक है। उनके काम में यानी कि उनके जो काम होते थे चौपाई, दोहा, सोरठा, हरि गीतिका, कविता पद आदि उनके वो छंद का प्रयोग किया करते थे, ठीक है। अब आगे देखो क्या है, आग से रोटियां सेकने के लिए माँ ने बेटी को सचेत करना क्यों जरूरी समझा? तो आप लोग देख लीजिए, माँ ने बेटी को सचेत करना इसलिए जरूरी समझा क्योंकि उसकी बेटी इन सब बातों से अनजान थी, वह अत्यंत भोली व सरल थी। उनके घर में केवल सुख ही देखा था। क्या उसने केवल घर में सुख ही देखा था? वह जीवन के दुखों से अपरिचित थी। माँ को डर था कि उसकी भोली भाली बेटी समाज व्यवस्था के अनुरूप आदर्श रूपी बंधन को स्वीकार कर सामाजिक भेदभाव का शिकार हो जाएगी। वह समाज के प्रतिमान के अनुकूल स्वयं को प्रबल मान लेगी, ठीक है। माँ नहीं चाहती थी कि उसकी बेटी या पीड़ा भोगने पड़े, इसी कारण वह अनुचित बंधनों को प्रतिष्कार करने की सचेत करती थी, ठीक है बच्चों, आप लोग इसे कर लीजिएगा। तो देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। देखिए अगला प्रश्न हमारा, छंद किसे कहते हैं, छंद के प्रकार लिखिए। जब वर्णों की संख्या, क्रम, मात्रा, गणना तथा आदि देखिए यदि गति आदि नियमों को ध्यान में रखकर पद की रचना होती है तो हम छंद कहते हैं। छंद के प्रकार वर्णिक छंद, मात्रिक छंद, मुक्तांग छंद, ये होते हैं बच्चों, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए असंख्यन गतिकिया क्या, इसे आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। रामचरितमानस ये भी आप कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग सभी का स्क्रीनशॉट लीजिए, बाकी हम लोग आगे रीड नहीं करेंगे क्योंकि समय बहुत ज़्यादा हो रहा है, 10 मिनट से ज़्यादा कोई भी वीडियो हम नहीं बनाएंगे, ठीक है।
तो आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, सभी प्रश्नों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। हम बहुत जल्द ही सभी विषयों का पेपर लेकर आ रहे हैं आप सभी के सामने, तो आप लोग देख लीजिए भाई, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। स्क्रीनशॉट बच्चों, स्क्रीनशॉट बहुत ज़रूरी है, आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए सभी बच्चे, बाद में मत कहना कि सर जी स्क्रीनशॉट छूट गया, ठीक है। आप लोग ले लीजिए भाई स्क्रीनशॉट। चलिए 21 नंबर प्रश्न है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं 22 नंबर प्रश्न की ओर। तो 22 नंबर प्रश्न है बच्चों, आप भी इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए लास्ट प्रश्न देखते हैं जो कि 23 नंबर का है। 23 नंबर का प्रश्न भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा सभी बच्चे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया है तो आप लोग पेपर दीजिए और फिर उसके बाद आकर हमें कमेंट कीजिएगा कि सर कितने क्वेश्चन इसमें से मिले हैं, ठीक है। तो बच्चों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।